हेलो एवरीवन, तो अभी मैं कर रही हूँ डिनर की तैयारी और डिनर में आज बना रही हूँ, अरबी थी मेरे पास तो अरबी की सब्जी बना रही हूँ, लस्सी डाल के वो बना रही हूँ और साथ में बना रही हूँ चावल और चपाती बनाऊंगी। तो पतिदेव अभी आए नहीं हैं ऑफिस से और टाइम लगभग सात बज रहे हैं। तो मैं अरबी बॉईल करके गई थी और बच्चों ने छिलके रख दिए। ये देखिए इसका जो पील है वो निकाल दिए हैं उन्होंने, ये छिलका निकाल के रख दिया है। और अब बनाऊंगी मैं मैं घूमने गई थी थोड़ी देर इवनिंग वॉक में, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है, तो थोड़ा सा अगर जल्दी चले जाओ घूमने के लिए तो फिर इतनी ज़्यादा ठंड नहीं लगती और थोड़ा सा घूमना भी चाहिए क्योंकि बैठ बैठ के भी ज़्यादा ठंड लगती है। तो बस मैं आ चुकी हूँ घूम के, अभी इवनिंग वॉक पे गई थी और छः बजे गई थी और लगभग पौने सात बजे तक वापस आ गई। तो बस अब करूँगी किचन में काम, अभी अरबी बनाऊँगी, टूटवा बोलते हैं वो बनाऊंगी आज। और क्योंकि पतिदेव भी करते हैं पसंद, बच्चे भी करते हैं पसंद, आस्था को छोड़ के। आस्था के लिए सूखी सब्जी रखूंगी अरबी की और चपाती बनाऊंगी और चावल लगाऊंगी बस। तो अभी पूरा दिन तो काम में निकल जाता है, पूरा दिन पता ही नहीं चला कि पूरा दिन कैसे बीत गया है। और सच में बताऊं तो अब बच्चों के अगर स्कूल खुल गए हैं तो फिर और भी ज़्यादा बिजी हो जाएंगे, क्योंकि आज ही नोटिफिकेशन आई है कि अब फिफ्थ टू टेंथ भी स्कूल लगेंगे। तो आस्था गई थी स्कूल आज, तो उसके बाद क्या आई वो घर पे और उसको एक ही दिन गई है तो उसको बो, वो बोल रही है मम्मा मेरे हेडेक हो रही है। थोड़ा सा डर लगता है, अभी रिस्की है छोटे बच्चों को, तो मैं अभी आराध्य को तो भेजने वाली नहीं हूँ स्कूल इतनी जल्दी, क्योंकि आराध्य का भी बोल रहे फिफ्टीन से, लेकिन आर्य को भी नहीं भेजूंगी एकदम, क्योंकि थोड़ा सा डर लगता है। अभी एग्ज़ाम होंगे इनके, अभी फाइनल एग्ज़ाम होंगे तब तक मैं भेजूंगी। तो मैं बोल रही हूँ तुम घर पे ही पढ़ लो, फिर एग्ज़ाम होंगे स्टार्ट तो फिर तो स्कूल जाना ही होगा, तो फिर जाएंगे। और थोड़ा सा फिर आ, ये जो वेदर चेंज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है ना, इस वजह से भी थोड़ा सा बीमार हो रहे हैं, क्योंकि एकदम वायरल हो रहा है, बुखार हो रहा है, एकदम गर्मी थी और एकदम ठंड हो गई है, तो इस वजह से ही ऐसे ही बीमार पड़ रहा है। और ऊपर से ये पॉल्यूशन, दिवाली का पॉल्यूशन और साथ में स्वीट भी है, स्वीट भी बहुत ज़्यादा खाई है और ये फेस्टिवल टाइम है और सब कुछ ही इकट्ठा हो रहा है, तो काफ़ी लोग बीमार हो रहे हैं, तो इस वजह से डर लगता है थोड़ा सा। ये थोड़ा मौसम आ, मतलब बदल जाए, अभी बदल रहा है तो एकदम जैसे ठंड हो गई है, कहीं बारिश हो जाती है तो एकदम ठंड हो जाती है, तो थोड़ा सा मौसम अगर ठीक रहेगा, ठंड होगी लेकिन फिर ऐसा हो जाता है कि मौसम चेंज होने पर बहुत ज़्यादा बीमार हो रहे हैं। तो आस्था तो आज जाते ही सुबह उठ के ही उठी थी तो बोल रही थी मम्मा मुझे हेडेक हो रही है, क्योंकि हम आए थे मम्मी के घर से। इसका जब भी कहीं मौसम चेंज हो जाता है, जैसे हम वहाँ गए थे और यहाँ आए तो वहाँ के और यहाँ के मौसम में काफ़ी चेंजेस है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी अभी भी गर्मी ही है, मतलब ठंड है लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं जितनी ज़्यादा शिमला में है, तो फिर थोड़ा सा वो प्रॉब्लम हो जाती है। तो फिर इसको वो थोड़ा सा सिर दर्द हो रही थी, बोल रही थी मुझे जुकाम भी है तो अभी मैंने चाय बनाई, अदरक और इलायची वाली चाय बनाई, वो इसको दी थी और फिर मैंने भी पी। वैसे मैं चाय पीती नहीं हूँ, लेकिन आजकल ठंड में ना पीने का मन करता है तो चाय पी और फिर गई थी मैं अभी इवनिंग वॉक पे। अब आ गई हूँ वापस, करूँगी डिनर की तैयारी। तो बस मैंने आपको बता दिया मैं क्या बना रही हूँ। तो चलिए अब किचन में, और ये देखिए आराध्य दिख रहा है, मैं इसको बोल भी रही हूँ कि कैप लगा ले, घूम रहा है, कैप लगाओ और ब्लैंकेट में बैठो। तो बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है, क्योंकि ठंड से बचना तो हमारे हाथ में ही है, तो और बचना भी पड़ेगा क्योंकि आजकल थोड़ा सा वायरल फैल भी रहा है, तो फिर इस वजह से अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए। तो चलिए पहले मैं बना लेती हूँ।
तो बस अब मैंने छौंका लगाने की तैयारी कर ली है। तेल मैंने गर्म कर लिया था पहले, उसमें सूखे मसाले और प्याज, लहसुन, इसमें थोड़ा सा लहसुन थोड़ा ज़्यादा चाहिए क्योंकि ये बोलते हैं बायला होता है, तो बस इसमें लहसुन मिर्ची थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए। तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिए थे खड़े मसाले जो भी थे सूखे, और साथ ही मैं लहसुन, प्याज और हरी मिर्च काट के डाल दी है। और बस इसको अच्छी तरह से ब्राउन होने तक पकाऊंगी प्याज को। और फिर उसमें अरबी तो मैंने बॉईल करके और छिलके बच्चों ने रख ली थी, तो बस ये देखिए छिलके रखी हुई थी, काफ़ी टेस्टी बनती है। और ये भी मैं मम्मी के घर से ही लाई थी अरबी, तो अच्छी लगती है कभी-कभी क्योंकि दाल खा के भी रोज़ बोर हो जाते हैं। तो बस ये देखिए मैं फटाफट छौंका लगा रही हूँ इसमें, और अब डाल दूँगी इसमें अरबी। अरबी मैंने ऐड कर ली है। वैसे इसमें टमाटर भी डलते हैं, अगर आपको उसको सूखी बनानी है तो आप इसमें टमाटर बनाइए, ग्रेवी डाल दीजिए ग्रेवी करके। तो पर मुझे इसमें लस्सी डालनी थी तो फिर मैंने टमाटर अवॉइड किए। और अब मैं थोड़ी सी सब्ज़ी निकाल के साइड में रख दूँगी क्योंकि आस्था नहीं खाती है लस्सी वाली, तो मैं इसको साइड निकाल के रख लूँगी। उसके लिए फिर चपाती के साथ हो जाएगी, और हम इसके साथ चावल बनाएंगे और चपाती भी बनाएंगे। तो इसके थोड़े से अलग से शौक़ है, तो आस्था के लिए मैं साइड निकाल के रखूँगी। और काफ़ी टेस्टी होती है ये अरबी। और अब तो सर्दियों में यही बनती है ज़्यादा खा, दिन में बोलते हैं इसके ही परांठे बनते हैं। तो ये देखिए मैंने साइड में रख दी है आस्था के लिए, और जो बची है इसमें अब मैं ऐड कर लूँगी लस्सी। तो आप दही भी डाल सकते हो अगर आपके पास दही है, लेकिन लस्सी का कुछ अलग ही टेस्ट आता है और मम्मी के घर की लस्सी है तो बहुत मज़ा आता है खाने में, और अच्छी भी, अच्छा बनता है। कढ़ी बना लो आप या कोई ऐसी चीज़ बना लो टुटवा, मेरे घर में सभी पसंद करते हैं, कढ़ी भी पसंद करते हैं और ऐसी चीज़ें, क्योंकि दाल खा के सभी बोर हो जाते हैं कि दाल नहीं खानी है। तो आज नई सी चीज़ थी कुछ, तो हमने ये ट्राई की। और पतिदेव तो वैसे भी टूटवा बहुत पसंद करते हैं, तो हमारी भाषा में इसको टूटवा बोलते हैं। बाकी लस्सी डाल के बोल दीजिए आप, लस्सी डाल के अरबी बनाई है तो जैसे भी है, लेकिन हमारे जो पहाड़ी होता है हमारा, तो वहाँ पे टूटवा बोला जाता है इसको। और इसके साथ मक्की की रोटी खाने का और भी मज़ा आता है। लेकिन फिर हाँ, वो गांव में होता है, वहाँ पे चूल्हे पे बनी हुई मक्की की रोटी से जब मज़ा आता है। तो ये देखिए, अब मैंने इसको पंद्रह से बीस मिनट पका लिया है और इस तरह से ये तैयार हो गया है। ज़्यादा मैंने इसको थिक नहीं किया है, हल्का सा पतला ही रखा है क्योंकि चावल के साथ थोड़ा सा पतला ठीक रहता है। और साथ ही में लगा दिए हैं अब चावल भी प्रेशर कुकर में, ये देखिए इसमें डाल दिए हैं मैंने चावल और एक तरफ है मैंने ये अरबी लगाई हुई। थोड़ा सा टाइम इसको उबलने दूंगी।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप? I hope आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो दिन का टाइम है और दिन का टाइम में भी बारह बजे हैं लगभग। तो शाम को डिनर में मैंने अरबी बनाई थी तो वो बची है अभी। और सुबह ब्रेकफास्ट में मैंने बैंगन की सब्ज़ी बनाई थी और चपाती बनाई थी। तो पतिदेव चले गए हैं ब्रेकफास्ट करके और लंच तो वो ले जाते नहीं हैं और आराध्य की क्लास भी लग चुकी है। तो फिर सुबह वाला शेड्यूल मेरा बहुत बिजी होता है क्योंकि सुबह मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है वीडियोस वगैरह बनाने का। तो बस सुबह वाला शेड्यूल बहुत बिजी था, तो अब फ्री हो गई हूँ क्योंकि आराध्य की क्लास लग चुकी है और अभी वॉशिंग मशीन लगाई है कपड़े धोने के लिए। सुबह से वॉशिंग मशीन नहीं लगाने दे रहे थे बच्चे कि हमको पढ़ना होता है, थोड़ा आवाज़ होती है, तो अभी वॉशिंग मशीन लगाई है। अभी धूप भी निकली है, कपड़े भी धो रही हूँ साथ में। और अभी आस्था नहीं, आस्था के रूम में लगी है वॉशिंग मशीन, तो उसने पानी सारा अभी फ्लोर पे गिरा दिया। तो अब बोल रही है साफ़ करने के लिए कि मुझे, मैं साफ़ करूँ मम्मा आप साफ़ करो, तो अभी वो साफ़ करूँगी। और आज दिन में रात को अरबी बनाई थी, तो लस्सी वाली अरबी बनाई थी मैंने, टूटुआ बोलते हैं जिसको। तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं। तो हमारे यहाँ मम्मी के घर में, मतलब रामपुर का मुझे आइडिया नहीं क्योंकि रामपुर में क्या बोलते हैं वो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ जो मम्मी के घर में हमारी साइड इसको टूटुआ बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपके यहाँ क्या बोलते हैं। तो बस वो बचा है मेरे पास, आस्था तो खाती नहीं है, तो वो ड्राई भी ड्राई सब्जी जो बची थी वो भी बची हुई है, तो ये वो खा लेगी। और हम, मैं बनाऊंगी चावल और साथ में टूटुआ भी है तो वो भी बचा है वो हम खाएंगे। और बस फिर अभी कपड़े धोने का काम स्टार्ट हुआ हुआ है, कपड़े धो रही हूँ अभी ताकि सारे सारे कपड़े जैसे मम्मी घर से आने थे तो पूरे कंप्लीट नहीं हुए थे। पतिदेव के बहुत सारे कपड़े धोने के लिए थे क्योंकि वो इलेक्शन ड्यूटी गए थे, उसके बाद उनको चंडीगढ़ जाना पड़ा, तो जितने भी कपड़े थे वो धीरे धीरे करके सारे कपड़े अब धो रही हूँ, तो वो लगाए हैं धोने के लिए। और बस अब चावल लगाऊंगी, बस क्लास हो गई है तो अब चावल लगाऊंगी क्लास होने के बाद ही। और ये देखिए घूम रहा है, अभी नहाया नहीं है, धूप निकली क्योंकि सुबह बहुत ठंडा मौसम होता है, यहाँ घूम रहा है। अभी शॉप गया था, शॉप से अभी चॉकलेट लेके आया तो अभी चॉकलेट खा रहा है, इधर उधर घूम रहा है। क्लास होने, बस क्लास तक ही है इसका कि क्लास हो जाए तो बस उसके बाद फ्री हो जाता है। तो बस अब चावल लगाऊंगी, इसी की क्लास ओवर होने का वेट करती हूँ मैं, क्योंकि फिर थोड़ा सा इसको बारह बज जाते हैं क्लास ओवर होते होते ही।
कभी पौने बारह हो जाते हैं। तो बस फिर अब देखते हैं, बनाते हैं लंच और चावल बनाऊंगी, लंच करेंगे। तो चलिए फिर आज का व्लॉग यहीं तक, मिलती हूँ आपको एक नए व्लॉग में। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और अपने प्यारे प्यारे कमेंट भी दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, तभी तो आपके पास मेरे चैनल की सारी जो भी मेरे वीडियोस डालती हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपको एक नए व्लॉग में, तब तक bye bye, take care, thank you so much.